नमस्कार दोस्तों मैं मैंनी स्वागत करता हूँ आपको अपने इस यूट्व चैनल पे दोस्तों आप लोग में से बहुत सारी लोग रो जाना मुझे तक्रीबन दस से बारा मैसेज जरूर मिल जाते हैं जो कि पूछते हैं कि RRB Group D हो या NTPC हो इसका क्या डेट है कैसे मतलब कि एकजाम होगा कि नहीं होगा कब होगा मतलब कि इसके वारे में अक्सर मुझे कमेंट मिल जाते हैं तो देखें जब भी कोई ऐसा ख़वर आती है तो मैं आपको अपडेट कर देता हूँ तो अभी 5 बज़े का ख़वर है यानि कि 10 मिनट पहले यह जो ख़वर है वो आई है जणसत्त के जो ब्लॉग है वहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि यहीश तारीका ही यह ब्लॉग है तो यहां पर देखेंगे RRB NTPC ADMICARD 2019 CVT1 exam data live update देख लें यह जरूरी जानकारी देखें यहां पर नीचे लिखा है इनका बात हुई है गोहाटे जोन के जो चेर्मेन है RRB के उनसे बात हुई है तो उसमें लिखा हुआ है बिभिन मीडिया रिपोर्ट के मतावित RRB गोहाटी के चेर्मेन इंदरजीत सेकी या ने जानकारी देते हुए बताया कि बोर्ड अधिकारी के विबसाइट पर परिच्छा की जानकारी जल्द जारी करेगा परिच्छा 10 से 15 दिन के बीच आयोजित की जाएगी यानि कि जो आपका CVT-1 है ऐसा उनके अस्टेटमेंट के अनुसार RRB के चेर्मेन जो गोहाटी जो उनके हैं उनके अस्टेटमेंट के अनुसार ऐसा आप कह सकते हैं कि जो आपका CVT-1 होगा वो 10 से 15 दिन के अंदर निपड़ जाएगा हलाकि ये सुनने में देखने में थोड़ा सा अजीब लगता है कि इतने सारे लड़के हैं और लड़कियां भी है ऑवियस है तो इतना जल्दी कैसे ये निपटा देंगे CVT-1 यानि कि 10 से 15 दिन के अंदर जब कि आपने देखा होगा ग्रूप डी में तो दो-दो महीना चल गया था हलाकि इसमें कम उससे अपलाई किया है लेकिन फिर भी 10 से 15 दिन अजीब टाइप का लगता है लेकिन फिर भी इनका स्टेट्मेंट है तो हम डिनाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि आर आर भी कुछ भी कर सकता है मतलब कि ये अज जोनल अधिकारियों से बात करेंगे उसी के बाद एंटीपीसी परिच्छा की लिए तारीक का नियनर देंगे ये कह रहे हैं कि सबसे पहले सभी जोनल के अधिकारियों से बात करेंगे उसके बाद एंटीपीसी के परिच्छा की तारीक का नियनर देंगे यानिकि अभी तक का statement है RRB की तरफ सा official statement है कि अभी तक डेट इन लोगों ने नई fix किया है यह जरूर हिंट दे रहे हैं कि जो भी जब भी fix हो जाएगा यह 10-15 दिन के अंदर निप्टा देंगे तो यह अभी का update है NTPC के regarding और भी जैसे update आएंगे मैं आपको update कर दूँगा ठीक है तो आप कमेंट करते रहेंगे लेकिन जहां पर मुझे लगा कि update आ गई है तो मैं आपको provide कर दूँगा ठीक है तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद